Jaipur क्यों फेमस है? Jaipur अपनी समृद्ध भवन निर्माण परंपरा, सरस संस्कृति और ऐतिहासिक महत्व के लिए प्रसिद्ध है। यह शहर तीन ओर से अरावली पर्वतमाला से घिरा हुआ है। Jaipur शहर की पहचान यहाँ के महलों और पुराने घरों में लगे गुलाबी धौलपुरी पत्थरों से होती है, जो यहाँ के स्थापत्य की खूबी है। राजा जयसिंह द्वितीय के नाम पर ही इस शहर का नाम Jaipur पड़ा। Jaipur का पुराना नाम क्या है? सबसे पहले तो आपके सवाल का जवाब आपको दिए देते हैं। Jaipur का पुराना नाम जयनगर था, जो कि बाद में बदलकर Jaipur कर दिया गया। Jaipur की सबसे फेमस चीज़ क्या है? Jaipur में स्थित महलों और किलों के चलते दुनिया भर से लोग Jaipur घूमने के लिए आते हैं। बता दें कि Jaipur का सबसे मशहूर किला अंबर किला है, जिसको आमेर किले के रूप में भी जाना जाता है। एक भूल भुलैया और सर्पिन सीढ़ियों वाला एक राजसी भवन एक बहुत ही लोकप्रिय पर्यटन आकर्षण है। Rajasthan का पुराना नाम क्या था? ब्रिटिश काल में Rajasthan राजपूताना नाम से जाना जाता था। राजा Maharana pratap और महाराणा सांगा, महाराजा सूरजमल, महाराजा जवाहर सिंह अपनी असाधारण राज्यभक्ति और शौर्य के लिए जाने जाते थे। Jaipur को भारत का पेरिस क्यों कहा जाता है? यह शहर तीन ओर से अरावली पर्वतमाला से घिरा हुआ है। 1876 में तत्कालीन महाराज सवाई राम सिंह ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ और प्रिंस ऑफ वेल्स युवराज एल्बर्ट के स्वागत में पूरे शहर को गुलाबी रंग से आच्छादित करवा दिया था। तभी से शहर का नाम गुलाबी नगरी पड़ा है। Jaipur को भारत का पेरिस भी कहा जाता है।